Hello viewers, welcome again. So आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है Analytics को कैसे देखें, Analytics से आपको क्या समझना चाहिए, उससे क्या इंडिकेशन मिलती हैं आपको। जो है अगर कल को आप मार्केटिंग करना चाहते हो, किसी ऑडियंस, पर्टिकुलर ऑडियंस को टारगेट करना चाहते हो, तो वहां से जो है आप क्या सीख सकते हो। तो ये जो है बेसिकली दोस्तों आपका वीडियोस का सेक्शन है। तो अभी जो है इसमें से मैं एक वीडियो उठाता हूँ, उससे बताता हूँ आपको कि Analytics में आपको क्या-क्या दिखता है। तो देखिए दोस्तों, पहला जो आप जैसे ही आप ओपन करते हो तो आपको ओवरव्यू दिखता है। ओवरव्यू में आप कितने views आए, वॉच आवर्स क्या है उसका, subscribers कितना है और उस पर आपको कितनी अर्निंग आई। तो ये एक ऐसे डिटेल्स होते हैं जो हर कोई देखना चाहता है, इसलिए YouTube भी जो है इसको फर्स्ट ही ऑप्शन दिखाता है। सो, ये इतने views आए हैं इस पे आज तक। देखिए यहाँ पे आपको सिंस पब्लिश सेलेक्टेड है बाय डिफॉल्ट, आप चाहें तो इसको जो है चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है देखिए आपको दिखा दिया कि लास्ट 90 डेज में जो है 1 लाख इस पे views आए हैं, करेक्ट। सो ये जो है आप यहाँ पे चेंज कर लें। मैं इसको फिलहाल जो है सिंस पब्लिश्ड करके ही आपको बताता हूँ। वॉच आवर्स बेसिकली मान लीजिए कि 1.5 लाख views में अगर हर एक व्यूअर ने 2 मिनट देखा है तो ऑन एन एवरेज जो है उसका जो टोटल टाइम आप कैलकुलेट करोगे तो कितना हुआ, तो लगभग 5700 आवर्स उसका हो जाता है। उसके बाद 6.8 के subscribers जो है अकेले मेरे इस वीडियो से आ गए हैं आपको। फिर इसमें रेवेन्यू जो है आपको लगभग इतना आया है। तो ये जो है आप ऐसे इस पे देख सकते हो। अब इसमें अगर हम थोड़ा नीचे आएंगे तो देखिए ऑडियंस रिटेंशन, मतलब अगर मान लीजिए कि अगर आपके वीडियो पे 100 लोग आए तो वो आपके वीडियो पे वीडियो पे कब तक रुक रहे हैं, उसको देख रहे हैं कि नहीं देख रहे हैं। तो ये जो है बेसिकली आपका 32% ही लोग जो हैं वो आके यहाँ पे देखते हैं। और ये जो है आपका एवरेज व्यू ड्यूरेशन जो है वो आपका 2 मिनट 15 सेकंड का है। सो, इसके अलावा देखिए आपको ये थोड़ा सा रीड करना पड़ेगा। अगर मान लीजिए कि कहीं पे आपका ऑडियंस रिटेंशन रेट एकदम कम हो रहा है तो वहाँ पे डेफिनेटली आपने कंटेंट में कुछ गलतियाँ की होंगी या आपने सही से नहीं बोला होगा कंटेंट, या लोगों को वो इंगेजिंग नहीं लगा होगा, और कहीं जहाँ वो अच्छा हो रहा है तब वहाँ पे आपने कुछ अच्छा चीज़ किया होगा। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपको ओवर the time experience से पता चलेंगी कि लोग जो हैं क्या पसंद कर रहे हैं, क्या नहीं पसंद कर रहे हैं। उसके बाद जो है लाइक्स एंड डिसलाइक्स, तो आपके वीडियो पे ऑन एन एवरेज जैसे इस वीडियो पे 95% लाइक्स हैं और चैनल का एवरेज 94% है। तो ये जो है यहाँ से आप थोड़ा पता लगा सकते हो। अब राइट साइड में देखिए आपको एक रियल टाइम एक्टिविटी दिख रही है कि हर घंटे जो है कितने लोग आके आपके वीडियोस को देख रहे हैं। तो यहाँ पे जो है आप ट्रैक कर सकते हो कि हर घंटे जो है कितने लोग देखते हैं। तो सुबह होते होते बढ़ने लगता है और फिर आपको रात के 12 बजे के बाद जो है आपका कम होने लगेगा। <clears throat> तो ये देखिए ये रियल टाइम है, आपको ये रियल टाइम अपडेट होता है।
उसके बाद जो है जो भी आपका ट्रैफिक आ रहा है वो कहाँ से आ रहा है, तो YouTube पे search करके कितने लोग आ रहे हैं, नॉर्मल YouTube पे लोग ब्राउज कर रहे हैं तब कितने लोग इस वीडियो पे लैंड हो रहे हैं, YouTube अपने आप से कितने लोगों को सजेस्ट कर रहा है, और भी YouTube के अदर फीचर्स मान लीजिए कि वो एंड कार्ड से आ रहे हैं या आपके सॉरी एंड स्क्रीन से आ रहे हैं या कार्ड्स जो आपने लगाए हैं वो उससे आ रहे हैं, जिसको एनोटेशंस भी कहते हैं, तो इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। फिर एक्सटर्नल मान लीजिए आपने फेसबुक पे शेयर किया है, व्हाट्सएप पे शेयर किया है, तो वहाँ से कितने लोग आ रहे हैं। तो ये जो है ये ओवरऑल जो है आपको यहाँ डेटा मिलता है। उसके बाद रीच, कितने लोगों तक ये आपका वीडियो पहुँच रहा है। तो इम्प्रेशंस बेसिकली दोस्तों कितने लोग जो हैं आपके वीडियो पे आए, मतलब वीडियो को उन्होंने देखा कि है आपका ये वीडियो, लेकिन उस पर क्लिक नहीं किया, उस पर गए नहीं एक्चुअली में, क्योंकि 1.8 में से 1.8 मिलियन में से 7% लोग जो हैं आपके वीडियो को जो है क्लिक किए हैं। तो ये जो है आपका क्लिक थ्रू रेट हो जाता है, उसमें से फिर जो है आपके इतने views आ गए, करेक्ट। तो इस हिसाब से आप देख सकते हो। उसके बाद देखिए traffic sources आप देख सकते हो आज तक का कैसा है। तो ब्राउज फीचर्स से जो है वो आपको सेवन फोर्टी सेवन परसेंट आ रहा है, YouTube search से थर्टी सिक्स परसेंट आ रहा है, YouTube खुद सजेस्ट कर रहा है तो वहाँ से आठ परसेंट लोग आ रहे हैं, अदर YouTube फीचर्स कार्ड्स या एंड स्क्रीन से आपको चार परसेंट, चैनल पे लोग आ रहे हैं तो जो है वन पॉइंट सिक्स परसेंट। उसके बाद आपको जो राइट साइड में जो फनल व्यू दिख रहा है ये जो है काफ़ी हद तक जो है आपको चीज़ें क्लियर कर देता है शॉर्ट में। इंप्रेशंस कितने आए, उसमें से लोग आपके कंटेंट को कितना पसंद कर रहे हैं, YouTube उसको रेकमेंड कर रहा है कि नहीं कर रहा है, सीटीआर कितना है आपके वीडियोस पे, टोटल इंप्रेशंस कितने गए हैं, एवरेज व्यू ड्यूरेशन क्या है, watch time क्या है, तो ये सारा का सारा जो है आपको दिख रहा है। तो देखिए दोस्तों ये थर्टी अप्रैल तक का है, तो एक दिन पीछे का डेटा जो है आपको यहाँ पे दिखता है। उसके बाद किन किन टर्म्स के थ्रू जो है, जैसे YouTube search से अगर छत्तीस परसेंट लोग आ रहे हैं तो क्या क्या search कर रहे हैं, जैसे franchise business, franchise business opportunities India, dealership business, distributorship business, wholesale business, तो ये सारे टर्म्स जो हैं लोग सजेस्ट करके आपके इस पे आ रहे हैं। अब बहुत सारे एक ऐसे वीडियो हैं जो यहाँ पे देखिए ये वीडियोस दिए हुए हैं। तो यहाँ जैसे मान लीजिए एक वीडियो है ऑनलाइन किराना स्टोर कैसे खोलें, तो पहले जैसे कोई व्यूअर जो है उस वीडियो को देख रहा है तो उसके अगेंस्ट में जो है YouTube इस आईटीसी के वीडियो को भी सजेस्ट कर रहा है, तो वहां से जो है इतने परसेंट लोग जो हैं वो आ रहे हैं। तो जैसे ये आपका हर एक अलग-अलग वीडियो होगा, तो जैसे एक ये वीडियो है, ये भी एक वीडियो है आईटीसी डिस्ट्रीब्यूटरशिप पे डाला हुआ है, ये मेरा वीडियो नहीं किसी और का वीडियो होगा, ये start business in one lakh only, तो ये सारे कुछ वीडियोस हैं जैसे कि जहां से कि हमें इस वीडियो पे भी ट्रैफिक आ रहा है।
उसके बाद जो है प्लेलिस्ट है, प्लेलिस्ट के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे, तो वहाँ से जो point one percent marginal traffic हमें यहाँ पे आ रहा है। सो, उसके बाद अब बढ़ते हैं हम इंगेजमेंट की तरफ, लोग कितना एंगेज कर रहे हैं। सो watch time जैसे इतना आया और एवरेज व्यू ड्यूरेशन इतना आया। उसके बाद जो है लाइक्स कितने कितने हैं, उसके बाद एंड स्क्रीन जो होती है उस पे से कितने लोग क्लिक कर रहे हैं, तो डेढ़ परसेंट लोग जो है एंड स्क्रीन से हमारे यहाँ पे आ रहे हैं। फिर ऑडियंस जो है वो आपका थोड़ा सा इसमें आपको अच्छा डेटा पता चलेगा कि ऑडियंस जैसे कि watch time from subscribers, तो subscribers जो है लगभग आठ परसेंट लोग ही जो हैं, जितने भी इसमें देखे हैं उसमें से आठ परसेंट लोगों का कंट्रीब्यूशन है जो हमारे subscribers हैं। जो नॉट subscribers हैं वो लोग लगभग आपके 93% से ज्यादा लोग हैं। तो ये गुड साइन है, यानी कि आपका वीडियो जो है वो नॉन subscribers तक भी पहुंच रहा है। तो ये जो है कि पॉजिटिव साइन है, क्योंकि अगर आपका वीडियो नए लोगों तक पहुंचेगा तभी जो है वो लोग भी आपके चैनल पे आएंगे, वो लोग भी आपके चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। फिर उसके बाद जो है कितने लोग, कौन से जेंडर के लोग जो हैं वो कितना देख रहे हैं, तो देखिए यहाँ पे फीमेल सिर्फ पाँच परसेंट देख रहे हैं, मेल जो है नाइन्टी फाइव परसेंट देख रहे हैं। तो ये काफ़ी पॉजिटिव साइन है। इससे आपको मान के चलना है कि आपके टारगेट ऑडियंस जो है या आपका आपकी ऑडियंस जो ऐसे तरह के वीडियोस पसंद करती है वो आपके मेल ऑडियंस है। उसके बाद जो है अब हम नीचे आते हैं तो यहाँ पे जो है आपको एक एज कैटेगरी दिया हुआ है कि कौन-कौन से एज ग्रुप के लोग जो हैं आपके वीडियोस को देख रहे हैं। तो हमारे वीडियोस जो हैं वो जनरली बीस से पचास साल के लोग देखते हैं, क्योंकि यही एक ऐसा एज होता है जहाँ पे कि लोग अपना नया बिजनेस खोलना चाहते हैं, और उसमें भी जो है बीस तीस पैंतीस साल तक के लोग जो हैं वो ज़्यादा बिजनेस इंक्लाइंड होते हैं। तो इसलिए जो है ये भी डेटा जो है काफ़ी इम्पोर्टेंट रहता है। उसके बाद रेवेन्यू है दोस्तों। रेवेन्यू मतलब कितना आपको रेवेन्यू आया, कितने views पे जो है वो ऐड आया आपको, तो ये सारा डेटा जो है आप यहाँ पे देख सकते हो। और बाकी जो है इसमें और कुछ खास डेटा है नहीं आपके लिए। आई मीन अगेन ये सारी चीज़ें आप पे कंट्रोल में है नहीं। सो बाकी स्क्रिप्टल एड्स कितने हैं, डिस्प्ले एड्स कितने हैं, बम्पर एड्स कितने हैं, ये सब आप देख सकते हो। ये जो है आपका ओवरऑल जो है आपका Analytics है कि आप अपने वीडियोस के Analytics कैसे रीड कर सकते हो, उससे क्या डेटा आप समझ सकते हो। Thank you friends.